नमस्कार, आप देख रहे हैं MP NEWS, मैं हूं आपके साथ रौनक। सियासी साल में भाजपा बैठकों और कई नवाचारों समेत योजनाओं के जरिए जनता के बीच जाकर एक बार फिर उनका समर्थन हासिल करने में जुटी हुई है। ऐसे में मंत्रियों के कामकाज को लेकर भी खास तैयारियां की जा रही है। तो अधिक जानकारी के साथ हमारे सहयोगी सुनील हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सुनील, किस तरह की तैयारियां चल रही हैं?
जी, मध्य प्रदेश में आगामी समय में विधानसभा चुनाव हुए होने हैं, इसको लेकर बीजेपी एक्शन मोड में दिखाई दे रही है।
जी।
कुछ दिन पहले ही इसी तैयारियों के बीच मंत्रियों की एक बैठक बुलाई गई।
जी।
इस बैठक में राष्ट्रीय सह संगठन महामंत्री बीजेपी के शिवप्रकाश मौजूद थे। इसमें बात करें प्रदेश के संगठन महामंत्री हीरानंद शर्मा, प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा, ये लोग शामिल थे।
जी।
इन्होंने मंत्रियों चर्चा की और मंत्रियों की परेशानियों को जाना।
जी।
बात करें इस बैठक में तो इस बैठक में मंत्रियों काफ़ी कुछ निर्देश दिए गए।
जी।
वो उनको निर्देश दिए गए आठ बिंदुओं को लेकर। उन्हें, उन्हें कहा गया है कि वो जिले में जब जाते हैं तो जिला संगठन को तवज्जो दें और रात्रि विश्राम भी वहीं करें।
जी।
एक आध दिन अगर वहीं रात्रि विश्राम करेंगे तो कार्यकर्ताओं में मजबूती आएगी।
जी।
और इसी के साथ उन्होंने कहा कि वो कार्यकर्ताओं के साथ एक दिवसीय एक भोजन का भी कार्यक्रम रखें और स्थानीय स्तर पर अगर कोई नियुक्ति करते हैं उसमें संगठन को भी तवज्जो दें।
जी।
तो इसी तरह हम देखेंगे कि मंत्रियों को जिला संगठन और इनको तवज्जो देने की बात की गई है और प्रदेश संगठन इस पर पूरी निगाहें बनाए हुए हैं।
जी। जी।
जी।
जी, जैसे कि आपने कहा मंत्रियों के प्रभावों में भी बदलाव किया जा सकता है, तो क्या क्राइटेरिया होगा इसके पीछे?
जी बिल्कुल, इसके पीछे काफ़ी कुछ क्राइटेरिया होगा। जितनी बातें प्रदेश संगठन और राष्ट्रीय बीजेपी संगठन ने कही है उसको अगर मंत्री पूरा करते हैं उसके आधार पर ही उनको मंत्रियों के प्रभारों को का ध्यान रखा जाएगा।
जी।
बात करें मंत्रियों की परेशानियों की तो मंत्रियों ने अपनी परेशानियों में गिनाया कि उनके जो प्रभार के जिले हैं उनकी विधानसभाओं से काफ़ी कुछ दूर हैं, तो उनके प्रभार के जिलों में आगामी समय में परिवर्तन भी देखने को मिल सकता है कि जिस तरह से उनको परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है कि उन्हें, उन्होंने अपने, वो अपने प्रभार के जिलों में समय पर नहीं जा पा रहे।
जी।
तो आगामी समय हम देख सकते हैं जिस तरह से मंत्रियों के प्रभार के जिलों में बदलाव देखने को मिल सकता है।
जी।
जी।
जी, आने वाले समय में इस कवायद से क्या बीजेपी को विधानसभा चुनाव में लाभ मिलने की संभावना भी जताई जा रही है सुनील?
जी बिल्कुल, संभावना जताई जाएगी क्योंकि प्रभारी मंत्री एक बहुत बड़ी कड़ी होती है जिले के कामकाज को लेकर।
जी।
कोर कमेटी की बैठक भी जो बीजेपी संगठन की वही लेते हैं। इस तरह से बात करें जिला कार्य जिले की जो, जो समिति होती है उसकी बैठक भी प्रभारी मंत्री लेते हैं। तो बात करें जिलों के कामकाज की तो प्रभारी मंत्री पर बीजेपी का खास तौर पर फोकस है और आगामी समय में अगर उनकी कवायद पूरी रंग लाती है तो आगामी विधानसभा चुनाव में काफ़ी कुछ उनको फायदा होने की संभावना जताई जा सकती है।
जी। जी।
जी।
जी, धन्यवाद सुनील हमारे साथ जुड़ने के लिए। आप भी बने रहिए MP NEWS के साथ।